लास्ट Video में जो हमने एक्सपेरिमेंट किए उसमें हमने पाया है कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी पर ज़्यादा ध्यान चले गया साइंटिस्ट का, और इंटेंसिटी जो हम समझते थे कि लाइट की इंटेंसिटी जो है वो इंपॉर्टेंट रहेगी, वो नहीं निकला। एनर्जी एक तरह से कह सकते हैं लाइट की इंटेंसिटी पर डिपेंड ही नहीं कर रही है, फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड कर रही है। तो वेव थ्योरी जो है, जो हमने अभी तक वेव थ्योरी सीखी थी, वो इसको समझाने में, ये जो भी एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट्स हैं इसको एक्सप्लेन करने में नाकाम होती है। अब यहाँ वेव थ्योरी के हिसाब से लाइट को समझा जाए तो लाइट को समझा जाएगा एक पानी की लहर की तरह, एक वेव की तरह। तो यहाँ पर दो वेव बनाई गई हैं, एक ऊपर है एक नीचे है। हाइट किसकी ज़्यादा है या एम्पलीट्यूड किसका ज़्यादा है? नीचे वाली का, नंबर दो का। तो इसकी एनर्जी ज़्यादा मानी जाएगी। अब पानी की बहुत बड़ी लहर आ जाए, सुनामी आ जाए, तो आप बोलेंगे बहुत एनर्जी की वेव आ रही है। तो अगर इसी तरह से लाइट को भी समझा जाए तो जितना ज़्यादा एम्पलीट्यूड या हाइट होगी उतनी ही ज़्यादा इसकी एनर्जी होगी। बट जो भी हमने एक्सपेरिमेंट्स किए वो इससे मेल नहीं खाते। जैसे सबसे पहला पॉइंट लेते हैं हम एमिशन का। एमिशन मतलब इलेक्ट्रॉन निकलेगा ही क्यों? हमें पता है कुछ ना कुछ उसे एनर्जी चाहिए, एक मिनिमम थ्रेशोल्ड एनर्जी चाहिए, जिसके बाद वो वहाँ से सरफेस से निकल सकता है। अब ये एनर्जी हमें लाइट से प्रोवाइड करनी हो तो अगर हम लो एम्पलीट्यूड वाली लाइट डालते हैं और उससे कुछ रिजल्ट नहीं मिलता, इलेक्ट्रॉन नहीं इजेक्ट होते, तो उसकी इंटेंसिटी बढ़ाने से या एम्पलीट्यूड या हाइट बढ़ाने से हमें रिजल्ट मिल जाना चाहिए। यानी कि इंटेंसिटी बढ़ाएं तो इलेक्ट्रॉन्स बाहर आने चाहिए, पर ये एक्सपेरिमेंटली फेल हो रहा है। हम जितनी भी बढ़ा लें इंटेंसिटी, अगर वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से नीचे है तो हमें कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा। यानी कि वेव थ्योरी के हिसाब से तो कोई मिनिमम फ्रीक्वेंसी होनी ही नहीं चाहिए थी। There should be no concept of minimum frequency. Just आप इंटेंसिटी बढ़ाइए रेड लाइट की और इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करा लीजिए, बट एक्सपेरिमेंटली ऐसा नहीं हो रहा। So this is the first flaw in wave theory. Wave theory photoelectric effect को नहीं समझा पा रही। अब चलिए, इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट नहीं करा पाए, कोई बात नहीं। चलिए, जब इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाते हैं, जब आप एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी ले आते हैं और इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाता है, तो उस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी तो बढ़ा के दिखाइए। यानी कि ब्लू लाइट मान लीजिए मिनिमम फ्रीक्वेंसी है, इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं। अब ब्लू लाइट की ही आप इंटेंसिटी बढ़ाएं तो एक्सपेक्टेशन क्या है? जब हम low intensity, low height, low amplitude रखते हैं तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम होनी चाहिए, यहाँ छोटे एरो से दिखाया गया है। और जब हम एम्पलीट्यूड बढ़ा दें, इंटेंसिटी बढ़ा दें, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होनी चाहिए। अगेन ये भी नहीं हो रहा। हम देख रहे हैं कि इंटेंसिटी बढ़ाने से काइनेटिक एनर्जी पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो अगेन वेव थ्योरी यहाँ भी इसको एक्सप्लेन करने में नाकाम है।
अब थर्ड पॉइंट पर आ जाते हैं जिसे हम बोलते हैं टाइम फॉर एमिशन। देखिए, जब हमने वेव थ्योरी समझी थी तो हमने एक वेव फ्रंट का कॉन्सेप्ट सीखा था। जैसे हाइगन ने बोला था कि वेव फ्रंट जो है वो ट्रैवल करते हैं। अब अगर वेव फ्रंट इस तरह से ट्रैवल कर रहे हों, ये इस तरह से वेव फ्रंट हमने दिखाए हुए हैं किसी लाइट के वेव फ्रंट्स जो एक मेटालिक सरफेस पे पड़ रहे हैं, ये येलो कलर से एक मेटल का सरफेस है जिस पर पड़ रहे हैं। अब ये जो वेव फ्रंट जो टच होगा, this is the last one, ये जो जस्ट सरफेस से टच हुआ है, ये क्या एक ही इलेक्ट्रॉन को टच करेगा? It will touch millions of electrons, क्योंकि बहुत सी संख्या होगी इलेक्ट्रॉन्स की। तो जो बेचारा एक इलेक्ट्रॉन है उसको तो फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी मिलेगी वेव फ्रंट की। तो इस हिसाब से अगर हम लेके चलें तो अगर इलेक्ट्रॉन को वो एनर्जी चाहिए फाई नॉट मिनिमम, उसे सरफेस से बाहर जाना है, उसके लिए तो कुछ टाइम लगेगा। वो एनर्जी इकट्ठा करेगा, दूसरा वेव फ्रंट आएगा, उससे कुछ एनर्जी लेगा, थर्ड से, फोर्थ से, और तब जाके थोड़े टाइम बाद जब उसकी एनर्जी फाई नॉट तक पहुंच जाएगी, मिनिमम एनर्जी मिल जाएगी उसे, तो वो सरफेस से बाहर आ जाएगा। बट हमने देखा कि ये इंस्टेंटेनियस हो रहा था, यानी कि क्षण भर में, कोई टाइम लगा ही नहीं, लाइट की स्पीड से, चाहे डिम हो लाइट तब भी तभी का तभी इलेक्ट्रॉन बाहर आ जा रहा है, कोई टाइम नहीं लग रहा उसे, देर इज नो डिले। तो ये भी वेव थ्योरी का वेव फ्रंट कॉन्सेप्ट जो है उस हिसाब से इसे समझाने को, इंस्टेंटेनियस जो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जा रहा है चाहे लाइट डिम भी है, उसे समझाने में नाकाम हो रहा है।